चलिए दोस्तों, चलिए। So very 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 good afternoon और स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना बहुत ही प्यारा सा सब्जेक्ट का रिवीजन। और इस सब्जेक्ट का नाम क्या है दोस्तों? लॉ। और इस लॉ चैप्टर के, लॉ सब्जेक्ट के अंतर्गत अपन जो चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं उस चैप्टर का नाम है Indian Contract Act 1872। लगभग लगभग 20 से 30 मार्क्स का ये हमारे एग्जामिनेशन में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। अब इसके अंतर्गत बेसिकली अगर देखा जाए तो यूनिट वाइज जाए तो 15 यूनिट्स हैं जो कि अपन को कवर अप करना पड़ेगा, ठीक है। अगेन अपन स्टार्टिंग एकदम बेसिक से करेंगे, धीरे धीरे हर चीज को समझाऊंगा। किसी भी बच्चे को अगर कोई डाउट आता है तो आप प्लीज अपना हैंड रेज कर सकते हैं और मैं आपको उसका सोल्यूशन जैसे ही मेरा लेक्चर या मेरा पार्ट ओवर होगा तो मैं आपको मौका दूंगा, ठीक है। चलो, तो Indian Contract Act 1872 जिसके अंतर्गत अगर हम बात करें, पहला वर्ड है हमारे बीच में इंडियन। इंडियन का मतलब क्या होता है? It applies to whole India. Very good. Next हमारे बीच में एक वर्ड है दोस्तों, that is act. Act का मतलब क्या होता है? तो rules and regulations which are passed by both the houses of parliament. अब बात आती है भाई कॉन्ट्रैक्ट की, तो भाई ये कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? तो कॉन्ट्रैक्ट बनता है ऑफर से, ऑफर के साथ जुड़ता है एक्सेप्टेंस तो बनता है प्रॉमिस, प्रॉमिस के साथ जुड़ता है रेसिप्रोकल प्रॉमिस तो बनता है अग्रीमेंट, और अग्रीमेंट के साथ जुड़ता है एनफोर्सेबल बाय लॉ, तब जाके क्या बनता है? कॉन्ट्रैक्ट। ये जो एनफोर्सेबल बाय लॉ है इसका मतलब है intention to create legal relationship. आज मैं और आप अगर किसी भी कॉन्ट्रैक्ट में आएंगे तो मेरे मन में भी ये होना चाहिए कि आपने अपनी कसम पूरी करनी है, आपके भी मन में ये होना चाहिए कि मैंने अपनी कसम पूरी करनी है। अगर आप अपनी कसम पूरी नहीं करोगे तो मैं केस कर दूंगा, मैं कसम पूरी नहीं करूंगा तो आप केस कर सकते हैं। जहां पर ऐसा इंटेंशन है वहीं पर ही हमारे बीच में क्या बनेगा दोस्तों? कॉन्ट्रैक्ट। एग्जाम्पल के नाम पर अगर घर पे पापा ने आपसे अभी ये बोल दिया होगा कि बेटा CA Foundation में अगर अच्छे मार्क्स लाओगे, पास हो जाओगे तो मैं तुम्हें बाइक दिलाऊंगा। अगर पापा ने ये बोला है और अगर आप CA Foundation में पास हो गए और अगर पापा ने बाइक नहीं दिलाई तो आप केस कर दोगे ना? नहीं बेटा, संस्कार नाम का चीज है। हाँ, तो ऑब्वियसली है, पापा के ऊपर केस नहीं करना, जायदाद ज्यादा बड़ी है, बाइक छोटी है बेटा, समझ में आया? तो ऑन that basis अगर देखा जाए तो अपन पापा के ऊपर क्या नहीं करेंगे, केस नहीं करेंगे। तो यहां पर क्या नहीं है, एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं है। तो हमारे और पापा के बीच में क्या नहीं है, कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। लेकिन आप मुझे बताइए, जब आप नाहटा क्लासेस में आए, आपने हमें फीस दिया, हमने आपको पढ़ाया, अगर मैंने आपको कोर्स पूरा नहीं कराया, क्या आप मेरे ऊपर केस कर सकते हैं? यस। मैंने कोर्स पूरा करा दिया, आपने फीस पे नहीं किया, क्या मैं केस कर सकता हूं? Yes sir. इसका मतलब हमारे अंदर क्या intention to create legal relationship, इसीलिए हम दोनों के बीच में क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है। सर ऐसा कहीं बता दो ना कि कहां कहां पर एनफोर्सेबल बाय लॉ होता है और कहां कहां पर नहीं होता। तो बेटा लॉ का प्रिजम्पशन है कि कुछ जगहों पर एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होता, जैसे एग्जांपल डोमेस्टिक बातों में, दूसरा सोशल बातों में, तीसरा पॉलिटिकल बातों में, चौथा रिलीजियस बातों में। इन बातों में एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होता। लेकिन जो बिजनेस की बातें हैं इसमें प्रिजम्पशन है कि एनफोर्सेबल बाय लॉ होगा।
सब मतलब हर डोमेस्टिक बात में एनफोर्सेबल बाय लॉ नहीं होगा। बेटा ऐसा नहीं बोला मैंने, मैंने बोला प्रिजम्पशन है। प्रिजम्पशन का मतलब है कि ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ये मान्यता है। लेकिन अगर देखा जाए तो किसी को एनफोर्सेबल बाय लॉ रखना है डोमेस्टिक बात में तो रख सकते हैं। एग्जाम्पल शादी, क्या शादी डोमेस्टिक बात है? घरेलू बात है बेटा, ठीक है। अब आप मुझे बताइए शादी को रजिस्टर कराया जाता है, कहां पे कराया जाता है? कोर्ट में कराया जाता है। तो ऑब्वियस सी बात है, मतलब शादी को वो कोर्ट में रजिस्टर करा रहे हैं, मतलब वो क्या करना चाहते हैं, उसे एनफोर्सेबल बाय लॉ रखना चाहते हैं। ओके, अगर मैं बात करूं दूसरे केस में, फॉर एग्जांपल अगर मान लीजिए भाई मुकेश अंबानी, अनिल अंबानी, इनकी लड़ाई हुई थी, किसको लेकर? प्रॉपर्टी को लेकर के। अब ये है तो घरेलू मामला, लेकिन ये प्रॉपर्टी का केस सुलझाया किसने था? कोर्ट ने। तो भाई वो लोग चाहते ही थे कि हम कहाँ जाएं, कोर्ट में जाएं। तो भाई ऐसा है कि एनफोर्सेबल बाय लॉ वैसे तो डोमेस्टिक बातों में नहीं होता, लेकिन अगर आपको डालना है तो आप डाल भी सकते हैं। क्या ये बात समझ में आई? पक्का? चलिए, तो इसका मतलब समझ में आ गया कि हर वो अग्रीमेंट जो कि एनफोर्सेबल बाय लॉ होता है उसी को अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, दैट इज कॉन्ट्रैक्ट। मतलब कि अगर मैं आपसे पूछूं क्या हर कॉन्ट्रैक्ट अग्रीमेंट होता है, क्या हर कॉन्ट्रैक्ट अग्रीमेंट होता है? यस सर। लेकिन क्या हर अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट होगा? नो सर, हर अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा। ओनली वही अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट होते हैं जो agreement are enforceable by law. क्या ये बात समझ में आई? पक्का? चलिए, अब अगर अपन बात करें दोस्तों तो कॉन्ट्रैक्ट जो है बहुत अलग-अलग प्रकार के होते हैं। अगर मैं कॉन्ट्रैक्ट को बात करूं तो उसे डिवाइड किया गया तीन पार्ट में। पहला है on the basis of creation, दूसरा on the basis of enforceability, तीसरा on the basis of execution. On the basis of creation तीन प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट है। पहला कॉन्ट्रैक्ट है बेटा एक्सप्रेस। पहला कॉन्ट्रैक्ट क्या है? एक्सप्रेस। एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट मतलब एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो बोलकर या लिखकर बनाया जाता है। तो एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो बोलकर या लिखकर बनाया जाए उसे अपन क्या बोलेंगे? एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट। एक होता है इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो बिना बोले बिना लिखे बना-, बनाया जाता है। तो एक्सप्रेस मतलब a contract which is made by word spoken और written, by word spoken or written is known as what? Express contract. A contract which is made otherwise than by word spoken or written. तो सर स्पोकन और रिटन से नहीं होगा तो फिर किससे होगा बेटा? By action. हर बातें अंदाजे बयान बोली नहीं जाती बेटा, कुछ चीजें निगाहों से समझना पड़ता है। तो कुछ चीजों का अपन बाय एक्शन करते हैं, तो उसे अपन क्या बोलते हैं बताइए? इंप्लाइड। एग्जाम्पल के नाम पर आपके पास बस रुकी, आप बस में जाके बैठ गए, आपने कंडक्टर से कुछ भी नहीं बोला, बस स्टॉप पर आकर के अब रुकी है, आप उतर गए हैं, क्या आपको पैसा देना पड़ेगा? लेकिन आपने तो कुछ बोला नहीं था, क्या देना जरूरी है? यस सर। यहां पे भी कॉन्ट्रैक्ट हुआ, यस सर, लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट कैसा हुआ? इंप्लाइड। कैसा हुआ? इंप्लाइड। फिर एक कॉन्ट्रैक्ट होता है जिसे बोलते हैं ई कॉन्ट्रैक्ट। आज का युग कौन सा युग है?
डिजिटल युग। कौन सा युग है बेटा? डिजिटल युग। तो डिजिटल युग जो है इसमें सारा काम हो रहा है इलेक्ट्रॉनिक वे में। सारा काम क्या हो रहा है? इलेक्ट्रॉनिक वे में। तो इसीलिए अपन क्या बोलेंगे इसे? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्ट्रैक्ट भी होता है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्ट्रैक्ट जो है इसके अंतर्गत अपन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इस्तेमाल करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस इंटरनेट की मदद से कॉन्ट्रैक्ट बनाया जाता है और हर कॉन्ट्रैक्ट की एक जान है, वो है सिग्नेचर। और ये सिग्नेचर यहाँ पर जो यूज किया जाता है वो सिग्नेचर है डिजिटल सिग्नेचर। कौन सा सिग्नेचर बेटा? Digital signature. सर ये डिजिटल सिग्नेचर मतलब पक्का आईपैड आईपैड होना चाहिए, आपके जैसा एक लैपटॉप होना चाहिए जैसे पेन चल जाए, क्या ऐसा है? The answer is no. इसके लिए आपके पास एक होनी चाहिए पेन ड्राइव। क्या होनी चाहिए बेटा? Pen drive. तो ये जो पेन ड्राइव आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये पेन ड्राइव जो है ये होती है डिजिटल सिग्नेचर की पेन ड्राइव। तो ये डिजिटल सिग्नेचर जो है वो इस पेन ड्राइव के थ्रू क्या है, किया जाता है। तो आज की डेट में अगर मान लीजिए आपको कोई भी कॉन्ट्रैक्ट करना है तो आप डिजिटल सिग्नेचर की मदद से उस कॉन्ट्रैक्ट को एग्जीक्यूट कर सकते हैं। और जो भी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट बनता है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को अपन बोलते हैं ई कॉन्ट्रैक्ट। क्या बोलते हैं दोस्तों? ई कॉन्ट्रैक्ट। तो अगर हम बात करें दोस्तों तो कुल मिलाकर के हमने तीन प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट देख लिया। पहला कौन सा है? एक्सप्रेस, दूसरा कौन सा है? इंप्लाइड, और तीसरा कौन सा है? ई कॉन्ट्रैक्ट। आइए नेक्स्ट आते हैं on the basis of execution. On the basis of execution अलग अलग प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट है। पहला है एग्जीक्यूटेड। एग्जीक्यूटेड नाम से ही समझ में आ रहा है, पास्ट टेंस। दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट बनाया तो दोनों ने पूरा कर दिया। Both the parties have performed the contract, both the parties have performed the contract. ऐसे अपन क्या बोलेंगे? एग्जीक्यूटेड। अरे नाहटा क्लासेस में आप आए थे पढ़ने के लिए, आपने फीस पे किया, क्या आपने फीस पे कर दिया? हाँ। क्या हमने पढ़ा दिया? हाँ। तो हमारा कॉन्ट्रैक्ट क्या हो गया? एग्जीक्यूटेड। फिर एक है एग्जीक्यूटरी, जिसके अंदर दोनों पार्टीज आगे जाके परफॉर्म करेंगे। आज कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं लेकिन परफॉर्म कब करेंगे? आगे जा करके। फॉर एग्जाम्पल राहुल मेरे पास आया, बोले सर मुझे आपकी कार खरीदनी है। मैंने कहा ठीक है भाई। मैंने कहा दस लाख रुपए लगेंगे। बोले सर आज तो दस लाख लाया नहीं। मैंने कहा जब लाओगे तभी बेचूँगा आपको कार। बोले सर पांच दिन बाद लाऊँगा। तो मैंने कहा पांच दिन बाद कार ले जाना। तो बोले सर फिर आप किसी को बेचोगे तो नहीं? मैंने कहा नहीं, मैं कॉन्ट्रैक्ट कर देता हूं, पांच दिन बाद आपको कार दूंगा, आप पांच दिन बाद मुझे पैसा दोगे। इसे अपन क्या बोलेंगे? Executory contract. Both the parties are still have to perform the contract. फिर एक हो जाता है पार्टली एग्जीक्यूटेड, पार्टली एग्जीक्यूटरी, जिसमें एक पर्सन क्या कर देता है बताइए, कॉन्ट्रैक्ट को पूरा कर देता है और एक आगे जाकर के पूरा करेगा। इसे अपन बोलते हैं पार्टली एग्जीक्यूटेड, पार्टली एग्जीक्यूटरी। तो एक हो जाता है एग्जीक्यूटेड, एक हो जाता है एग्जीक्यूटरी, एक हो जाता है पार्टली एग्जीक्यूटेड, पार्टली एग्जीक्यूटरी। एक हो जाता है यूनिलैटरल। यूनिलैटरल को अपन बोलते हैं एक तरफा कॉन्ट्रैक्ट, वन साइडेड कॉन्ट्रैक्ट, क्योंकि इसमें एक ही पार्टी परफॉर्म करती है। सर एक ही पार्टी परफॉर्म करती है मतलब, मतलब बेटा एक पार्टी ने ना कॉन्ट्रैक्ट बनने के पहले परफॉर्म कर दिया, हुआ ये कि एक पार्टी ने कॉन्ट्रैक्ट बनने के पहले परफॉर्म कर दिया, उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट बना, उसके बाद कॉन्ट्रैक्ट बना, और फिर अब दूसरी पार्टी जो है वो उसे पूरा करेगी। मतलब यहाँ पर क्या हुआ कि एक पार्टी ने पहले ही परफॉर्म कर दिया, फिर कॉन्ट्रैक्ट बना, फिर दूसरी पार्टी से परफॉर्म करेगी। इसे अपन क्या बोल रहे हैं? Unilateral contract. एग्जाम्पल के नाम पर भाई मैं आपके पास आया, मैंने कहा साहब मुझे आपसे दस हजार रुपए उधार चाहिए, आपने तुरंत नगद गिना मेरे हाथ में रख दिया, मैं लेकर के भाग गया। आपने बोला ठीक है यार कल मिल जाएँगे सर से, कोई दिक्कत नहीं, सर को इमरजेंसी होगी। अब कल आप मेरे पास आए, आपने बोले सर मैंने दस हजार रुपए दिया था, उसका कुछ आपने लिखा पढ़ी नहीं किया। मैंने कहा लिख देता हूँ कि मैं आपके दस हजार रुपए आपको एक हफ्ते के बाद दूँगा। तो अब एक हफ्ते के बाद पैसा कौन देगा? मैं दूँगा। अच्छा आपने मुझे पैसा कब दिया? कॉन्ट्रैक्ट बनने के पहले। मतलब पहले आपने परफॉर्म किया, फिर कॉन्ट्रैक्ट बना, फिर एक पार्टी परफॉर्म करेगी, तो इसलिए ऐसे क्या बोल रहे हैं? One sided contract. क्या ये बात समझ में आई? पक्का? चलिए अब आते हैं नेक्स्ट कंसेप्ट के ऊपर दोस्तों, that is हमारा कौन सा है? On the basis of enforceability. On the basis of enforceability हमारे बीच में है अलग-अलग प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें पहला कॉन्ट्रैक्ट है valid contract. कौन सा कॉन्ट्रैक्ट है? Valid contract. एक ऐसा contract which is enforceable by law, a contract which is enforceable by law, इसे अपन क्या बोलेंगे? Valid contract. एक हो जाता है जैसे अपन बोलते हैं Void. Void होता है वैलिड का उल्टा, वैलिड होता है एनफोर्सेबल बाय लॉ, तो Void होता है not enforceable by law, मतलब ये लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं होगा। अब ये Void भी होते हैं, ये भी दो प्रकार के हो जाते हैं, एक हो जाता है Void अग्रीमेंट, एक हो जाता है Void contract, एक हो जाता है Void अग्रीमेंट, एक हो जाता है Void contract. So what is void agreement? Void agreement मतलब एक ऐसा अग्रीमेंट जो शुरुआत से गलत है, जब से बात किया, जब से कॉन्ट्रैक्ट किया, शुरुआत से ही क्या है? गलत है। जैसे कि भाई मैंने बोला अंकुश को कि मैं आपको बेचना चाहता हूँ गांजा। क्या बेचना चाहता हूँ? गांजा। गांजा बेचना सही है कि गलत है? गलत है। क्या ये शुरुआत से ही गलत है? ऑब्वियस सी बात है। तो शुरुआत से गलत है तो भाई हमारा ये जो अग्रीमेंट बना, ये अग्रीमेंट ही गलत है, इसे अपन क्या बोलेंगे? Void agreement. मैं अगर मर्डर करने के लिए किसी से बात करता हूं, क्या ये शुरुआत से ही गलत है? यस सर। तो ये भी क्या होगा बताइए? Void agreement. क्या ये बात समझ में आई? यस, पक्का। चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट पर आते हैं दोस्तों, जिसका नाम है Void contract. क्या नाम है बताएँगे? Void contract. Void contract मतलब क्या हो जाता है दोस्तों? एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो अभी, जो अभी बनाया है, जो कॉन्ट्रैक्ट अभी बनाया है और वैलिड भी है, बनाया है और वैलिड भी है, बट बाद में किसी कारणवश Void हो जाता है। मतलब अभी सही है बट बाद में क्या हो गया? Void हो गया। एग्जाम्पल, मैंने क्या किया, अंकुश से बात किया और मैंने अंकुश से बोला कि भाई अंकुश मैं आपको ट्रिपल पीएम बेचना चाहता हूं। क्या बेचना चाहता हूं? Triple PM. What is triple PM?
पान पराग पान मसाला। अब हमारा और अब मेरा और अंकुश का भाई कॉन्ट्रैक्ट हो गया जिसमें मैं इन्हें ट्रिपल पीएम बेचूँगा। अब ट्रिपल पीएम मैंने बेचने की तो बात हो गई, बट प्रॉब्लम ये हो गया कि भाई मैंने बोला मैं पंद्रह दिन बाद आपको माल दूँगा, इन्होंने मुझे एडवांस दे दिया दस हजार रुपए, पंद्रह दिन बाद ये माल उठाने वाले थे और दसवें दिन मोदी जी आ गए और मोदी जी ने बोल दिया मित्रों, भाइयों और बहनों, इस देश को हुआ क्या, जहाँ देखो थूका थूका, आज रात्रि बारह बजे से गुटखा खाना, गुटखा थूकना सभी क्या है, बंद है। अब मान लीजिए ऐसा बोल दिया गया, तो जब हमने कॉन्ट्रैक्ट बनाया था तो क्या तब गुटखा बेचना वैलिड था कि Void था? वैलिड था। लेकिन बाद में जब इसे पूरा करने की बारी आई पंद्रहवें दिन पे, तब ये वैलिड हो गया कि Void हो गया? Void हो गया। मतलब जब वैलिड, जब बनाया था तब कैसा था? वैलिड, बाद में कैसा हो गया? Void. तो इसे अपन क्या बोलेंगे? Void contract. क्या बोलेंगे? Void contract. बताइए कोई भी डाउट इसमें दोस्तों? पक्का अच्छे से? चलिए तो दोस्तों अपन ने देख लिया है अलग अलग, एक हो गया है वैलिड, एक हो गया है Void. अब बात करेंगे किसकी? Voidable. Sir what is this voidable? Voidable contract मतलब बेटा ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो एक पार्टी के हिसाब से वैलिड भी हो सकता है और उस पार्टी के हिसाब से Void भी हो सकता है। मतलब मेरा मन करेगा मैं इसे क्या बोलूँगा? वैलिड, मेरा मन करेगा मैं इसे क्या बोलूँगा? Void. और ये मेरा मन किसका मन? इसका मन जो अग्रीव्ड पार्टी है। कौन सी पार्टी है? अग्रीव्ड पार्टी है, उसके साथ कुछ तो भी जोर जबरदस्ती हुई है। तो एक ऐसी पार्टी जिसके साथ जोर जबरदस्ती करके कॉन्ट्रैक्ट में फंसाया गया है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड भी कर सकता है या वो कॉन्ट्रैक्ट को Void भी कर सकता है। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को अपन क्या बोलेंगे? Voidable contract. तो एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो वैलिड भी हो सकता है, एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो Void भी हो सकता है, वैलिड भी हो सकता है, उसे अपन बोलते हैं Voidable contract. एग्जाम्पल के नाम पर फॉर एग्जाम्पल मिस्टर कृष्ण ने मेरे सिर पे गन रखी और मुझे अपनी कार टाटा नैनो दस लाख रुपए में बेच दी। अब उनकी कार है टाटा नैनो एक लाख की और बेची कितने पे? दस लाख में, और मेरे ऊपर गन रख करके बेच दिया। अब भाई मैंने गन पर रखा तो भाई मैंने क्या किया, खरीद लिया गाड़ी को। अब मैंने अगर गाड़ी को क्या कर दिया है, खरीद लिया है, तो ऐसे केस में मैं जानना चाहता हूं दोस्तों कि मुझे बताएँगे कि यहाँ पर अगर देखा जाए तो भाई मेरे पास दो ऑप्शन है, या तो मैं बोलूँगा जान है तो जहान है, कल और गाड़ियाँ खरीद लेंगे भाई, कल और पैसा कमा लेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, चलने दो भाई, ये टाटा नैनो में भी खुश हैं। या तो फिर एक और बात यह होगी कि भाई ऐसे कैसे इसने मेरे दस लाख रुपए लेकर के मुझे एक लाख रुपए की गाड़ी दिया, ये तो जोर जबरदस्ती वाली बात की है, ये नहीं चलेगा, मुझे मेरी गाड़ी वापस चाहिए। मतलब एक केस में मैं बोल रहा हूँ भैया चल जाएगा, और उसी केस में मैं क्या बोल रहा हूँ, नहीं चलेगा। मतलब मैं वैलिड भी कर सकता हूँ, मैं Void भी कर सकता हूँ। इसे अपन क्या बोलते हैं, Voidable contract. लेकिन मुझे बताइए ये सिर्फ और सिर्फ कहाँ पर अवेलेबल है ये चीज, जहाँ पर क्या होगा, जहां पे जोर जबरदस्ती होगी, मतलब जहां जोर जबरदस्ती नहीं हुई वहां पर ये वैलिड ही होगा। एग्जाम्पल, आप फरारी के शोरूम में गए, आपने फरारी कार खरीदी और फरारी कार खरीदने के बाद आप बोल रहे हो नहीं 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 मुझे तो नहीं खरीदनी थी, मैंने तो ऐसे ही खरीद ली, मुझे माफ कर दो, तो क्या माफी मिल जाएगी क्या? The answer is no. क्या आपको कार खरीदनी पड़ेगी? यस। वहां पे कॉन्ट्रैक्ट वैलिड करना ही पड़ेगा? यस। क्या ये बात समझ में आई? पक्का? चलिए नेक्स्ट कंसेप्ट है Unenforceable contract. ये क्या होता है Unenforceable contract? एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो कि है वैलिड लेकिन ये एनफोर्स नहीं किया जा सकता क्योंकि यहां पे कोई टेक्निकल डिफेक्ट है। जैसे ही वो टेक्निकल डिफेक्ट को आप अलग कर देंगे वो क्या हो जाएगा? एनफोर्सेबल बाय लॉ हो जाएगा। जैसे कि भाई प्रॉपर्टी के जो भी कॉन्ट्रैक्ट है वो किसमें बनने चाहिए थे? स्टैम्प पेपर में बनने चाहिए थे। अब ये स्टैम्प पेपर में नहीं बना, अब स्टैम्प पेपर में नहीं बना लेकिन आपने प्लेन पेपर में बना दिया तो कॉन्ट्रैक्ट तो सही है लेकिन लॉ में एनफोर्सेबल नहीं होगा क्योंकि जब तक स्टैम्प पेपर में नहीं बनेगा कोर्ट अपना जजमेंट नहीं देगा। तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को अपन क्या बोलेंगे? Unenforceable contract which is valid. क्या बोल रहा है? Which is valid but there are some technical defect. क्या ये बात समझ में आ रही है? पक्का? चलिए defect, if the defect is removed, if the defect is removed then it will become what? Enforceable. बताइए कोई भी डाउट इसमें दोस्तों? पक्का? अच्छे तरीके से। तो हमारे कितने प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट हो गए? पहला on the basis of creation, on the basis of execution, on the basis of enforceability. तो on the basis of creation की अगर बात की जाए तो कितने प्रकार के कॉन्ट्रैक्ट अपन ने देखे बताएंगे? तीन प्रकार के। कौन कौन से बताइए? पहला कौन सा है? एक्सप्रेस। दूसरा कौन सा है? इंप्लाइड। तीसरा कौन सा है? ई कॉन्ट्रैक्ट। उसके बाद on the basis of execution अपन ने देखा, पहला कौन सा देखा? एग्जीक्यूटेड। फिर कौन सा है? एग्जीक्यूटरी। और फिर कौन सा है? पार्टली एग्जीक्यूटेड, पार्टली एग्जीक्यूटरी, और फिर है यूनिलैटरल। और फिर देखा on the basis of enforceability, valid है, Void है, Voidable है और अनएनफोर्सेबल है। अगर अपन Void की बात करें बेटा, एक और चीज ये Void के केस में याद रखना कि जो Void contract होता है ना, उसमें जब कॉन्ट्रैक्ट अगर Void हो गया तो याद करिए अभी मैंने ट्रिपल पीएम का एग्जांपल दिया था, उन्होंने मुझे दस हजार रुपए दिए और मुझे इन्हें पंद्रह दिन के बाद ट्रिपल पीएम देना था। मोदी जी के चक्कर में मैं क्या नहीं दे पाया, ट्रिपल पीएम नहीं दे पाया। तो ऐसे केस में जो दस हजार रुपए मैंने लिए थे उसका क्या होगा? वापस करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे कंसेप्ट लगता है जिसको अपन बोलते हैं रीस्टोरेशन ऑफ बेनिफिट्स। तो याद रखेंगे रीस्टोरेशन ऑफ बेनिफिट्स के बारे में। अब ये डिपेंड करेगा वो कितना लीगल है कितना इलीगल है। अगर इलीगल हुआ तो फिर दिक्कत है, क्योंकि ज्यादातर Void अग्रीमेंट इलीगल होंगे। समझ में आ रहा है? ज्यादातर Void अग्रीमेंट कैसे होंगे? इलीगल। क्योंकि इलीगल और Void में अंतर क्या है? अंतर सिर्फ इतना सा है कि इलीगल अग्रीमेंट में आपको कहां जाना पड़ता है? जेल जाना पड़ता है। समझ में आया कि नहीं आया? तो इलीगल अग्रीमेंट में आपको सजा होती है, Void अग्रीमेंट में सजा नहीं होती। अब आप Indian Contract Act पढ़ चुके हैं तो आपको पता ही होगा any agreement done with minor is void. तो ऑब्वियसली बात है, माइनर के साथ मैंने अग्रीमेंट किया वो Void है, लेकिन मैंने गांजा बेचा तो वो Void होने के साथ साथ क्या है? इलीगल भी है। समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? अच्छे तरीके से। चलिए।